इस वक्त हम खड़े हैं आज़ाद नगर में और आज हम ऐसे प्रत्याशी से आपको मिलवाते हैं जो लक्सर विधानसभा क्षेत्र में भी खलबली मचा चुके हैं। आइए उनसे बात करते हैं क्योंकि उन्होंने रुड़की में भी एंट्री कर दी है, चुनाव का बिगुल बज बज चुका है और देखते हैं उनसे क्या मतलब जनता की राय क्या है और वो क्या चाहते हैं चुनाव लड़ने की स्थिति में वो क्या करेंगे। सर बताएँ।
देखिए, मेरा कोई भी निर्णय मेरा अकेले का नहीं होता है। जो भी निर्णय लिया जाएगा वो सभी अपने साथियों के साथ मिलकर के लिया जाएगा। अभी एक दो दिन से विचार और मंथन का दौर चल रहा है, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। सभी लोग अलग अलग तरीके की सलाह दे रहे हैं, समीकरण बता रहे हैं। अभी देखते हैं कि कौन कौन प्रत्याशी आते हैं मैदान में, उसके हिसाब से चुनाव की तो तैयारी खैर हमारी रहती है। और इस शहर में हम, हमारी पीढ़ियाँ गुजर गई हैं तो हमें बहुत ज़्यादा उसकी ज़रूरत नहीं है कि हम तैयारी करें और वो हमें बैनर पे वोट मांगने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हम व्यक्तिगत रूप से भी चुनाव लड़ सकते हैं और वोट मांग सकते हैं।
सर, आप लक्सर से भी चुनाव लड़ चुके हैं निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर और वहाँ पर आपका जलवा देखने को मिला, क्या आप ऐसा ही जलवा रुड़की में दिखाना चाहते हैं?
देखिए, मैं कभी भी कोई काम अधूरे मन से नहीं करता हूँ। अगर मैं चुनाव लड़ूँगा तो पूरी ताकत के साथ लड़ूँगा। और जैसे कि सबने बताया है, मुझे तो खैर मैं अपने मुँह से क्या कहूँ कि लोगों ने बताया है कि चुनाव बड़ा धुआंधार लड़ा गया है लक्सर में, तो मेरी पूरी उम्मीद रहेगी अगर मैं यहाँ पे रुड़की में चुनाव लड़ता हूँ तो उससे अच्छा चुनाव लड़ने की कोशिश रहेगी।
यहाँ पर कांग्रेस के पास कोई प्रत्याशी नहीं बचा है। ये मेयर मेयर यशपाल राणा यहाँ के प्रबल दावेदार थे, उन पर शासन ने रोक लगाई है। उसके बाद यहाँ पर कांग्रेस के लिए कुछ बचा नहीं है क्योंकि जो भी और कैंडिडेट हैं वो हल्के कैंडिडेट माने जा रहे हैं। क्या आपकी एंट्री कांग्रेस में हो सकती है?
देखिए, कौन हल्का है कौन भारी है ये प्रजातंत्र में जनता तय करती है। इसमें कोई व्यक्ति विशेष तय नहीं करता कि कौन हल्का है कौन भारी है। और अभी चुनाव की अभी पिक्चर क्लियर होने दो, देखते हैं क्या होता है। और रही बात कांग्रेस में एंट्री, तो सबसे संपर्क है, कोई ऐसी बात नहीं है। जैसा भी मिलजुल के फैसला लिया जाएगा उस पर अमल करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये देखिएगा, हम अभी एडवोकेट सुमित चौधरी से बात कर रहे थे, उन्होंने रुड़की में भी अपनी हलचल मचा दी है और कांग्रेस खेमे में इस बात की खुशबू भी पहुंच गई है कि ऐसा भी हो सकता है कि सुमित चौधरी कांग्रेस से चुनाव लड़े। धन्यवाद नितिन कुमार के साथ।